कि सब्सक्राइब किजिए स्मार्ट थिंकिंग चैनल को और बेल आइकन को दबाएए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हाई वीवर मेरा नाम सर्फराज है और आप देख रहे हैं स्मार्ट थिंकिंग एक वर फिर स्वागत है आपके अपने यूटुब चैनल जिसका नाम है स्मार्ट थिंकिंग तो आज हम बात करने वाले हैं आधार कार्ट का नया नियम फेस निदक्सन के बाड़े में ये कैसे क जाना है और ये कम जूर रहा है तो चलिए सुरू करते हैं अधार कार्ट को लेकर एक नया नियम आ रहा है तो क्या कुछ नया नियम है जालेके वाच्वल आइडी आने के बाद एक नया अब्रेट आरहा है वहनाना जा रहा है बाड़ा बदलाव है अगर पढ़िशानी से बचने बचना है तो दोस्तों ये वीडियो देखना जरूरी है आपके लिए एक जुलाई से लागो हो जाएगा नया डियम आपको बता दे कि आधार का या नया फ्यूचर एक जुलाई दुवाजर अठा से लागो हो जाएगा उबीद की जा रही है रेजिस्टर डिवाइसे पर अठिकेशन के माजूदा साधरों अंगलियों के निसान और आखों की पुतलियों के साथ चेहरे के पहचान का विकल्प जुड़ जाएगा यह साफ है कि चेहरे की पहचान वाली फीचर फिंगर प्रिट आरिस या ओटी ओटीपी में से किसी एक के साथ ही आएगा अब अठिकेशन में नहीं होगी दिक्कत रियूज एजैंसी पीटी आई के अनुसर यह सुवीधा उन लोगों को काम आएगा जिनका बायोमेट्रिक अठिकेशन में फिंगर प्रिट की दिक्कत है बुड़ापे या कठित कारिक करते रहने की वज़ा से समस्य आती है इनके इला आईडी आने की तैयारी फिलहाल यू आईडी एई के आधार की सुरक्षा से जुनी चिंता दूर करने के लिए हाल ही में 16 अंकों का वाच्वल आईडी लाने का एलान किया था वाच्वल आईडी का वेबसाइट से जेनरेट कर सीब वेरिफिकेशन से लेकर पिभी जरूरत के लिए इस्तिवाल किया जा सकता है वाच्वल आईडी लेने के बाद सत्यापत के लिए वास्तिविक आधार नंबर साजा करने की ज़रूरत नहीं है तो दोस्तों उम्मीद करता हूं यह वीडियो आप लोगों के लिए लाबधायक हो इसी तरह का इंफर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारी यूटूब चैनल को सबस्क्राइब कीजिए